प्रधान मंत्री जी की हिम्मत कि आपके सामने आके कहें कि पाक सालों में उनको जनकरी नहीं है कि यहाँ पे छुट्टे जानवर की समस्या है अरे कौन सी दुन में रह रहे हैं कौन सी दुनिया में मस्त हैं अरे उत्तर प्रदेश में आप एक किलो मीटर चल जाएए चलिए गाही से मताईए हेलिकॉप्टर से उड़के उपर से देख लीजिया आज मैंने देखा हर ज़िए छुट्टे जानवर हैं और आपको दिखने पीरा इनकी हिम्मत कैसे हुई मुख्यमंत्री जी की हिम्मत कैसे हुई कि 12 लाख सरकारी पर खाली रखें इन्होंने हिम्मत कैसे हुई कि आपको 70 लाख रोजगार की गोशना और वचन देके 4 लाख रोजगार नहीं बनाएं कैसे हिम्मत हुई आपने हिम्मत दी नाराज क्योंकि आप इस धर्म और जाती के जाल में फसे हुए हो और इस जाल में जब तक फसे रहोगे तब तक इसी तरह से ये प्रधान मंत्री जी, मुख्य मंत्री जी इनके तमाम मंत्री आकर आपके सामने कहेंगे धर्म की बात करेंगे, जाती की बात करेंगे आपकी विकास की बात कभी नहीं करेंगे विकास होगा इनका सत्ता में रहेंगे ये फूलेंगे फलेंगे इनके बड़े बड़े उद्योग पती में तरफ विकास आपका नहीं होगा तो आज मैं यहां खड़ी होकर आपको बताने आए हूँ आखे खोलिए नींद से जागिए जागरों खो जाएए आप नौजवान हो इस देश का भविश्य हो आप समझदार हो माता पिता ने आपको बाप महनत से पढ़ाया है मैं जानती हूँ जब मैं गरीब से गरीब गर में जाती हूँ मुझे बताया जाता है कि दीदी हमने बहुत महनत से इनको शिक्षित किया मैं गरीब से गरीब महले में जाती हूँ लखणाओं के महले में मैं गई वाल्मी की महले में सफाई कर्मचारियों ने मुझे बताया कि दीदी जो भी है बहुत मेहनद की लेकिन इनको पढ़ा है हमने ITI पढ़े थे MA की थी BSC की थी